नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टोटल थ्री स्टॉक्स के बारे में। रिलायंस इंडस्ट्रीज़, जी हाँ दोस्तों, इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है। इस कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं सोमवार के दिन। अगर आप लोगों को मौका मिले तो इस शेयर को ज़रूर बाई कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के मौके आप लोगों को इतने सस्ते प्राइस पे मिले ना मिले इसकी कोई गारंटी है नहीं। दूसरा दोस्तों JSW STEEL, इस कंपनी के आंकड़े भी क्वार्टर थ्री के बहुत ही ज़बरदस्त आए हैं और साथ में एक Penny शेयर जो कि आप लोगों को वन इस टू टेन के रेशियो में स्प्लिट दे रहा है, उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले तो बात कर लेते हैं दोस्तों, पिछले चार दिनों से जिस तरह से शेयर मार्केट चल रहा है, लगातार यहाँ पे गिरावट हो रही है। और यहाँ देख लीजिए निफ्टी फिफ्टी के अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी है। सारे रिटेल निवेशक, आप और हमें बहुत ज़्यादा कॉशियस अभी रहने की ज़रूरत है। वो क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि बजट आने वाला है। बजट किस तरह से आएगा और क्या बजट से जो है एक्सपेक्टेशन है, बजट के एक्सपेक्टेशन अगर बजट जो है खरा उतरता है शेयर मार्केट की उन एक्सपेक्टेशन पे, तो शेयर मार्केट बहुत तेज़ उछल सकता है। अगर एक्सपेक्टेशन से बुरा रहता है तो शेयर मार्केट और भी गिर सकता है। लेकिन गिरावट को मैं हमेशा अच्छा समझता हूँ, वो इसलिए क्योंकि जो महँगे शेयर्स होते हैं वो हमेशा चीप प्राइस पे हम लोगों को गिरावट में और करेक्शन में मिल जाते हैं। ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड जो कि इंडिया का बहुत बड़ा कॉन्ग्लोमरेट है, एक Multibagger शेयर भी है। कंपनी ने 4570% के रिटर्न्स बना के भी दिए हैं ओवर द लॉन्ग रन अपने शेयर होल्डर को। डायरेक्टली हम इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स के ऊपर आते हैं। कंपनी के जो एस्टिमेट्स थे उनको भी बीट कर दिया है। तो जब कभी भी आप लोगों को पता है एस्टिमेट्स को बीट कर देते हैं कंपनी के रिजल्ट्स, तो वहाँ पे क्या होता है, शेयर के अंदर डिमांड बढ़ती है। तो सोमवार का दिन, सोमवार का दिन रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर होल्डर के लिए, और अगर आप शेयर होल्डर नहीं हैं तो बहुत खास हो सकता है, क्योंकि बहुत तेज़ी इस शेयर के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिल सकती है। तो देख लीजिए नेट प्रॉफिट के अंदर 41% परसेंटेज जूम हुआ है, इंक्रीज हुआ है अट्ठारह हज़ार पाँच सौ उनपचास करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, अठारह हज़ार अट्ठारह हज़ार पाँच सौ उनपचास करोड़ रुपए, ये कोई छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं होता है, केवल एक क्वार्टर का ये प्रॉफिट है इस कंपनी का। अगर दोस्तों पिछले साल की बात की जाए सेम क्वार्टर की, तो तेरह हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ था कंपनी को, लेकिन इस साल अठारह हज़ार पाँच सौ उनपचास करोड़ रुपए का हुआ है।
अगर दोस्तों इस कंपनी के रेवेन्यू की बात की जाए तो पिछले साल सेम क्वार्टर में रेवेन्यू कंपनी का 1.23 लाख करोड़ रुपीस का था। जी हाँ दोस्तों, एक दशमलव दो तीन लाख करोड़ रुपए का था, जो कि इस साल इंक्रीज़ होके हो गया है 1.91 लाख करोड़ रुपीस, यानी कि 54 परसेंटेज का इजाफा यहाँ पे भी हुआ है। तो कंपनी ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों जगह कंपनी की परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन रही है। अगर पर्टिकुलरली रिलायंस जियो, जो कि अच्छा खासा एक वर्टिकल है कंपनी का, अगर यहाँ से देखा जाए तो कंपनी के दिसंबर क्वार्टर के अंदर ईयर ऑन ईयर 3615 करोड़ रुपए का यहाँ पे कंपनी के अंदर जो है प्रॉफिट बन के आया है और टेन परसेंटेज का उछाल जो है इसके अंदर भी आया है पिछले साल से जब इसको कंपैरिजन किया जाए तो। रिलायंस जियो का रेवेन्यू जो है पिछले साल के रेवेन्यू से पाँच परसेंटेज का इंक्रीज़ हुआ है इसके अंदर भी, रिलायंस जियो के अंदर। मतलब रिलायंस कंपनी के आप लोगों को पता है बहुत सारे वर्टिकल्स हैं और रिलायंस जियो एक इसका बहुत ही ज़बरदस्त वर्टिकल है। दूसरा जो ज़बरदस्त वर्टिकल मैं मानता हूँ वो है रिलायंस रिटेल। रिलायंस रिटेल के अंदर आप लोग देखेंगे तो पिछले साल के कंपैरिजन में 23 परसेंटेज का ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट बन के आया है और टोटल प्रॉफिट इस सेगमेंट से दो हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ रुपए का बन के आया है। मैं कहता हूँ जो ये कंपनी है जिस तरह से काम करती चली जा रही है हर किसी के पोर्टफोलियो में होनी चाहिए और इस तरह की कंपनियाँ आप लोगों को आसानी से पैसे बना के दे सकती हैं। ये ब्लू चिप स्टॉक्स हैं। दोस्तों उसके बाद हम लोग बात करेंगे JSW STEEL के बारे में। सबसे पहले स्टील के बारे में एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा। आप लोगों को पता है ये स्टील ऐसा इंडस्ट्री है कि जिसकी ज़रूरत सभी इंडस्ट्रीज़ को रहती है। अब स्टील है, सपोज एक एग्जांपल आप लोग ले लीजिए, घरों को बनाना है, घर बनाने में भी इस्तेमाल में आता है। स्टील है, घर के यूटेंसिल्स यानी कि बर्तन बनाने के काम में आता है। आप लोग देख लीजिए बड़ी-बड़ी बिल्डिंग बनती है तो स्टील का वहाँ पे भी जो है इस्तेमाल होता है। तो ये मान लीजिए कोर इंडस्ट्रीज़ जिनको कहा जाता है, उन कोर इंडस्ट्रीज़ में आता है स्टील। स्टील मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी है JSW STEEL और इसके क्वार्टर थ्री के जब रिजल्ट्स आए हैं बहुत ही ज़बरदस्त, इसके प्रॉफिट के अंदर 62% का उछाल आया है। अगर पिछले साल की हम लोग बात करें, पहले पहले पिछले साल की बात की जाए तो पिछले साल सेम क्वार्टर में दो हज़ार छः सौ इक्यासी करोड़ रुपए का यहाँ पे कंपनी के अंदर जो है प्रॉफिट बन के आया था, जो कि इस साल चार हज़ार तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए का बन गया, यानी कि 62% का इजाफा यहाँ पे कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर बन के आया। चलिए रेवेन्यू भी आप लोगों को बता दूं, JSW STEEL का 74% के जो है इजाफा रेवेन्यू के अंदर हुआ है। सेम क्वार्टर में पिछले साल रेवेन्यू था इक्कीस हज़ार आठ।
सौ उनसठ करोड़ रुपए का। इस साल अगर बात की जाए तो अड़तीस हज़ार इकहत्तर करोड़ रुपए का। तो कंपनी के अंदर जो है रेवेन्यू भी इंक्रीज़ हुआ है, कंपनी के अंदर नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज़ हुआ है। ये चीज़ें आप लोगों को ज़रूर स्टडी करनी चाहिए। अगर पूरी स्टील इंडस्ट्री के बारे में बात की जाए, क्रूड स्टील के बारे में, तो इसका प्रोडक्शन जो है एट परसेंटेज का इजाफा इसके अंदर हुआ है पिछले क्वार्टर में। तो JSW STEEL एक Multibagger शेयर, लंबे समय में कंपनी ने रिटर्न्स भी अच्छे बना के दिए हैं अपने शेयर होल्डर को। आप लोग देख लीजिए एक हज़ार छः सौ आठ प्रतिशत के रिटर्न्स इस कंपनी ने बना के दिए हैं। तो ये दो शेयर जो कि सोमवार को अच्छी खासी बढ़त आप लोगों को दिला सकते हैं अगर मार्केट के अंदर करेक्शन का जो दौर है वो थम गया तो उसके ऊपर भी आप लोगों को ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। चलिए दोस्तों, अब एक पैनी शेयर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जो कि चालीस रुपये से भी सस्ता है। इस कंपनी की सेल्स देखेंगे 2021 में तो आठ करोड़ रुपए की है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट तीन करोड़ रुपए की है। बहुत ही छोटा ये शेयर है। जो भी इन्वेस्टर जो हैं पैनी शेयर में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते हैं वो बिल्कुल भी यहाँ पे ना बने। ये देख लीजिए, मात्र 21 करोड़ रुपए की मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली ये कंपनी है। लेकिन जब इसका आप आरओसी और आरओई चेक करेंगे तो आंखें आप लोगों की खुली की खुली रह जाएंगी। बहुत ही ज़बरदस्त इसकी परफॉर्मेंस है। आरओसी फोर्टी परसेंटेज का, return on equity thirty three percentage का है। डेट की बात करें तो जीरो करोड़ रुपीज़ का डेट है, यानी कि डेट इस कंपनी के अंदर कुछ भी नहीं है। फेस वैल्यू दस रुपये की फेस वैल्यू है। प्रॉफिट ग्रोथ देख लीजिए दोस्तों दो हज़ार सात सौ पचास प्रतिशत की और सेल्स ग्रोथ दो हज़ार एक सौ अट्ठाईस प्रतिशत की है। लेकिन वहीं हम जब बात करते हैं प्रमोटर की होल्डिंग, तो प्रमोटर के पास नामात्र के शेयर हैं और ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर चेक करनी चाहिए। जो मैक्सिमम शेयर होल्डिंग है, यहाँ पे मैक्सिमम शेयर होल्डिंग पब्लिक है, यानी कि रिटेल निवेशक है। बिना सोचे समझे यहाँ पे आप लोगों को बिल्कुल भी फंसना नहीं है, रिस्की स्टॉक है। और अगर आप लोग यहाँ पे एंट्री लेते भी हैं तो मुझे लगता है कि आप लोगों को जल्द से जल्द प्रॉफिट भी बुक कर देना चाहिए। ये जो कंपनी है दोस्तों, इन्वेस्टमेंट करती है सिक्योरिटीज़ में, लोन देती है एडवांस में। जी हाँ दोस्तों, यही इसका बिजनेस है, यानी कि सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट करना और लोन देना। BCL enterprises limited company का नाम है। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हम लोग बीसीएल एंटरप्राइजेज लिमिटेड आज की डेट में यहाँ पे अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दे रहा है। छत्तीस रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है। कंपनी ने बहुत बड़ी घोषणा कर रखी है और पिछले एक साल के दौरान 101 प्रतिशत के रिटर्न्स कंपनी ने जनरेट किए हैं। अगर बात करें पिछले चार से पाँच सालों की तो दो सौ इकतालीस प्रतिशत के रिटर्न्स जनरेट किए। कंपनी ने घोषणा करी है कि जो दस रुपये की फेस वैल्यू है उसको एक रुपये की फेस वैल्यू में सब डिवाइड कर दिया जाएगा, यानी कि शेयर होल्डर को एक शेयर के बदले दस शेयर मिलेंगे और सौ शेयर के बदले हज़ार शेयर मिलेंगे। एक चीज़ कहना चाहूँगा आप लोगों को, Record डेट अभी डिसाइड की नहीं है कंपनी ने। Record डेट आती है तो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। लेकिन फिर से एक चीज़ कहूँगा, ये एक रिस्की स्टॉक है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में Zerodha, Angel One, aliceblue, Profitmart and UPSTOX के लिंक दिए गए हैं, सभी के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें सभी की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।